So hello and welcome back guys, स्वागत करता हूं मैं आपका एक अनदर वीडियो में। और इस बार हम लोग ब्रीड कराने वाले हैं ichthyosaurus. ये हमारा एपिसोड नंबर थ्री होने वाला है। और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ichthyosaurus के लेवल्स वगैरह आपको नॉर्मली दिख रहे होंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे male and female, female one is little bit higher than male one. तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे अब हम लोग इसे ब्रीड कराना स्टार्ट करेंगे। तो ब्रीड कराने से पहले मैं इसकी इन्वेंट्री में दे देता हूँ एक कार्निवर, आई मीन यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एक कार्निवर फेरोमोन है, यहाँ पे हमने इसकी इन्वेंट्री में दे दिया। आई थिंक फीड नहीं हुआ अभी तक, कोई बात नहीं। यहाँ पे मैंने इसे रिमोटली यूज कर दिया और एक बार थोड़ा स्टॉप करते रहना है, अदरवाइज ये बहुत तेज़ भगते हैं। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा जो हमारा मैटिंग का प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है और हमारा हमें कुछ देर वेट करना पड़ेगा। और यहाँ पे आपको गॉड कंसोल दिख रहा होगा हमारे लेफ्ट साइड में, तो गॉड कंसोल की मदद से हम लोग इसको ब्रीड कराने वाले हैं। तो इससे क्या होगा ना कि जो ब्रीडिंग का प्रोसेस है थोड़ा सा फास्ट हो जाएगा, तो हमारे देखने में भी मज़ा आएगा और साथ साथ हमें पता भी चल जाएगा कि कितना क्या क्या होने वाला है। तो यहाँ पे जैसा कि आपको दिख रहा होगा ये 59% हो चुका है और इन दोनों का लेवल जो है ठीक ही ठाक है। बट इतने में यहाँ पे महोदय आ गए हैं जो काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें पैदा कर रहे थे, बट कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे इतना काम हो चुका है हमारा। तो मीटिंग का प्रोसेस अभी भी हमारा एक्टिव है, हमें थोड़ी सी मीट की ज़रूरत पड़ सकती है। तो फिलहाल के लिए यहाँ पे देखिए चार मिनट का टाइम दिखा रहा है, तो हमें चार मिनट तक अब वेट करना पड़ेगा। चार मिनट के बाद ही हमारा जो ichthyosaurus का बेबी जो वो आएगा। तो हमें चलिए वेट कर लेते हैं थोड़ा सा, ताकि हमें ज़्यादा वीडियो लंबी ना बनानी पड़े। तो ऑल राइट गाइस, यहाँ पे हमारा टाइम बिल्कुल हो चुका है और आई थिंक बेबीज आ चुका होगा। देखिए कितना ज़्यादा छोटा सा दिख रहा है आपको, और इसका लेवल जो है फोर जीरो फोर है, आई मीन एक हाई लेवल का है। तो यहाँ पे फ़िलहाल के लिए आपको दिख रहा होगा बहुत ही ज़्यादा छोटा मुझे दिख रहा है, तो क्या ही दिखा सकते हैं, आई मीन क्या ही बता सकते हैं। तो फिलहाल के लिए मैं इसको फूड दे देता हूँ और हमें बहुत सारे फूड की ज़रूरत पड़ेगी। मेक श्योर करें कि आप बहुत सारा फूड रखे रहें, अदरवाइज़ ये मर जाएगा विदाउट फूड। तो आपको मेक श्योर करना ही करना है कि इसके पास बहुत सारा फूड हो, और इसे हम लोग सौ परसेंट इम्प्रिंट कराएंगे। तो यहाँ पे फ़िलहाल के लिए मैं कैमरा मोड से आपको दिखा रहा हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा छोटा दिख रहा मुझे तो। और ये देखिए, ये देखिए आपको दिख रहा होगा कितना ज़्यादा छोटा ये। तो फिलहाल के लिए हम लोग थोड़ा सा इसे मेच्योर होने देते हैं और मेच्योर होने के लिए हम लोग इसको सब कुछ देंगे। तो बट फिलहाल के लिए मैं देखता हूँ इसको इम्प्रिंट करा देता हूँ सौ परसेंट। तो इम्प्रिंट कराने के लिए हम लोग इसे कैंडी दे देते हैं। तो यहाँ पे देख रहा होगा आपको कैंडी मैंने यूज किया है, आई थिंक एक कैंडी में काम हो जाना चाहिए। जी हाँ, और यहाँ पे हमारा एक कैंडी में काम हो चुका है, सौ परसेंट जो हमारा इम्प्रिंट हो चुका है। और हमें मीट फीड करते रहना इसको। और अब क्या करना है, हमें छोड़ देना है इसको थोड़ा सा बड़े होने के लिए जल्दी जल्दी से। बट यहाँ पे देखें अगर हमारे पास कोई खिलौना हो तो हम लोग इसे दे सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास टॉय दिख रहा है एक, जो कि टू पॉइंट जीरो गुना मैच्योर फास्ट स्पीड बढ़ा देगा। तो अब हम लोग क्या करते हैं कि इसको थोड़ा सा स्पीड अप कर देते हैं।
तो ऑलराइट गाइस, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा इसको स्पीड अप कर दिया है, बट आपको एक बात का ध्यान रखना है कि बीच बीच में आपको इसको फूड देते रहना है, अदरवाइज़ ये मर जाएगा। तो यहाँ पे स्पीड काफ़ी ज़्यादा हो गई है मेरी, तो आपको इसको फूड तो देना ही देना पड़ेगा, अदरवाइज़ ये मर जाएंगे। तो मैं इसको पहले फूड देता रहता हूँ बीच बीच में। देखिए कितना ज़्यादा तेज़ी से फूड जो है हमारा कम हो रहा है। तो यहाँ पे थोड़ा फूड ट्रांसफ़र करने में दिक्कत हो सकती है जब हमारा फास्ट प्रोसेस होता है। तो देखिए इतना सारा फूड ये चला गया इसकी इन्वेंट्री में हमारे एक ही बार में। और यहाँ पे I think मैं इन सभी को स्टॉप करना भूल गया था, तो अब मुझे स्टॉप करना पड़ रहा है इन सभी को। सब अपने आप ऑटोमेटिक वॉकिंग मोड में चले गए हैं। तो यहाँ पे मैं वॉकिंग मोड हटाना भूल गया हूँ I think. तो यहाँ से मैं एक बार वॉकिंग मोड हटा देता हूँ और इसको यहीं पे स्टॉप कर देता हूँ। अभी एक ये हमारा इधर है, इसको भी वॉकिंग मोड से हटाना पड़ेगा हमें, और इसको भी वॉकिंग मोड से हटा दिया मैंने और इसको स्टॉप कर देते हैं। अब कहाँ चला गया पता नहीं, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे ये रहा, I think ये सेकेंड वन है हमारा। The first one is care, किधर गया मुझे खुद नहीं पता। और इधर है वो, इसको भी ले लेते हैं हम लोग, ले चलते हैं सामने की तरफ। और ये कुछ ज़्यादा ही तेज़ी से भग रहा है इधर उधर। I think ये अभी भी वॉकिंग मोड में है क्या, देखना पड़ेगा मुझे। नहीं अभी वॉकिंग मोड में तो नहीं दिखा रहा, बट कोई बात नहीं, मैं इसको फिर से एक बार स्टॉप कर देता हूँ। और let's move it from here, छोड़ दीजिए इसी को, इसे यहीं पे, यहीं पे छोड़ देते हैं अभी फ़िलहाल के लिए। और हम लोग देखते हैं अपना ichthyosaurus जो बड़ा हो रहा है। फ़िलहाल के लिए आपको शायद दिख रहा होगा, मैं कोशिश करता हूँ बैठने की, देखूँ अदरवाइज़ मैं बैठ सकता हूँ कि नहीं यहाँ पे फ़िलहाल के लिए तो, क्योंकि स्पीड इतनी ज़्यादा है कि मैं मेंटेन नहीं कर पा रहा हूँ और बार बार मेरे लेफ़्ट साइड के कंट्रोल्स खुल जा रहे हैं, तो इससे मुझे थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। बट कोई बात नहीं, I think पानी के अंदर क्राउच वगैरह नहीं कर सकते मुझे जहाँ तक लग रहा है। एक मिनट मैं बाहर से होकर ट्राई करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे एक बार मैं क्राउच होने की कोशिश करता हूँ। ऑलराइट, मैंने यहाँ पे क्राउच कर लिया है। तो पानी के अंदर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप क्राउच हो या फिर खड़े हो, सब बराबर है पानी के अंदर। तो यहाँ पे हमारा जो स्पीड है काफ़ी अच्छा खासा चल रहा है। और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा मीट वगैरह मैंने ऑलरेडी जो इसको दे रखा है इसकी इन्वेंट्री में। तो यहाँ पे 23% हो चुका है और यहाँ पे हमें वेट करना है 30 मिनट तक। देखते हैं क्या विद इन 30 मिनट ये पूरा 100% जो हमारा है मैच्योर हो जाता है कि नहीं हो जाता है। जबकि मैंने इसे टू टाइम्स जो है, टू टाइम्स वाला यहाँ पे मैंने टॉय दे रखा है ताकि जो मैच्योर हो तो हमें ज़्यादा अच्छा लगे देखने में, आई मीन फास्ट तरीके से मैच्योर हो। और यहाँ पे मैंने इसको एक थोड़ा सा कुडल बियर भी दे दिया, आई मीन बियर्स जो होते हैं, देखते हैं उससे क्या ही फ़र्क पड़ता है इस पर। तो मुझे जहाँ तक लगता है कि इसकी स्पीड में थोड़ी सी बढ़ोतरी होनी चाहिए। आई मीन उससे कोई फ़र्क तो नहीं पड़ता, बस हंगरी लेवल वगैरह इधर उधर होता है, जो भी होता है उससे मुझे खास फ़र्क नहीं पड़ने वाला, क्या ही होता है। बट यहाँ पे जैसा कि आपको दिख रहा होगा ये सब काफ़ी फास्ट तरीके से बड़े हो रहे हैं। आई मीन देखिए कितना ज़्यादा फास्ट तरीके से बड़ा हो रहा है और काफ़ी ज़्यादा फूड वगैरह कंज्यूम कर रहा है एक तरह से ये।
तो इसका फूड वगैरह चेक करना पड़ेगा, तो हमें बार बार देखते रहना कि कहीं ये फूड लेवल ड्रॉप ना कर दे बिल्कुल, क्योंकि अभी कुछ ही सेकंड्स पहले मैंने एक और टेम किया था, जस्ट टेम करने के बाद ब्रीड कराया और ये आधे अधूरे पे आके मर गया, क्योंकि उसका फूड लेवल इतना ज़्यादा तेज़ी से ड्रॉप आउट हो गया था कि मुझे टाइम ही नहीं मिला और मुझे आधे पर से ही प्रोसेस सारे रोकने पड़ गए थे। तो मुझे काफ़ी टाइम लग गया था ये सब देखने के लिए। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा मैली डैमेज वगैरह 757 है और मूवमेंट 120 है। साथ ही साथ यहाँ पे देखिए वेट वगैरह भी ठीक ही ठाक है इसका। और इसके अलावा इसका टॉर्पर नाइन के है और एचपी में थोड़ी सी डिफरेंटेड है, आई मीन एचपी इसका थोड़ा सा कम लग रहा मुझे तो। और अगर स्टेमिना की बात करें तो स्टेमिना भी ऑलमोस्ट फोर के के आसपास है इसकी। काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे दिख रहे हैं मुझे तो इसके। और यहाँ पे हमारा जो है नाइट हो चुका है, मुझे इसे डे करना पड़ेगा। तो ऑलराइट गाइस, यहाँ पे डे हो चुका है हमारा और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा जो प्रोग्रेस हमारा 41% चला गया है और टोटल 10 मिनट अब तक लग चुके हैं। आई I mean mean, अगर रियल टाइम की बात करें तब, क्योंकि यहाँ पे जो ऊपर टाइम दिखा रहा है वो एक तरह से समझ लीजिए मिनट है लेफ्ट साइड वाला, और राइट साइड वाला हमारा सेकेंड है। तो जितना ज़्यादा वो लगेगा उतना ज़्यादा टाइम लग रहा है हमारा, एक तरह से मान लीजिए आप लोग। और ये देखिए हमारा जो ichthyosaurus है काफ़ी अच्छे से चल रहा है, आई मीन काफ़ी अच्छे से बड़े हो रहा है और काफ़ी ज़्यादा फूड वगैरह भी कंज्यूम कर रहा है। ये ऑलमोस्ट बहुत सारे फूड खा गया है ऑलरेडी। और यहाँ पे आई थिंक कुडल बियर उतना खास काम नहीं कर रहा है, मुझे क्या ही पता मतलब क्या रीज़न है, I don't know, but cuddle bear काम करना चाहिए। तो यहाँ पे हमारा 50% प्लस चल रहा है और नेक्स्ट 16 मिनट मुझे जहाँ तक लगता है कि 16 मिनट के अंदर अंदर ये हमारा फुल्ली मेच्योर हो जाएगा, जहाँ तक मुझे लगता है। बट मुझे ये नहीं पता कि सच में ये मेच्योर होगा कि नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये बेबी से सीधे एडोलेसेंट आ गया है। आई I mean mean, एक तरह से कह सकते हैं कि हाफ मेच्योर हो चुका है। और यहाँ पे फिर से आई थिंक नाइट होने वाली है, दूसरा नाइट चला जाएगा हमारा और काफ़ी ज़्यादा अंधेरा हो रहा है, तो हमें फिर से इसे डे करना पड़ेगा। तो यहाँ पे 55% हो चुका है, तो हमें थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। तो ऑलराइट गाइस, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा डे हो चुका है, बिल्कुल पूरा एकदम चमक दमक के साथ रहा है। और ये हमारा जो है 67% मेच्योर हो चुका है और नेक्स्ट 10 मिनट में मुझे जहाँ तक लग रहा है कि 20% होगा। मुझे लगा था कि ये टोटल 20 मिनट के अंदर अंदर 100% मेच्योर हो जाएगा, बट 100% हमारा मेच्योर हुआ नहीं है। जैसा कि आपको दिख रहा होगा ये करीब करीब 11 मिनट में सिर्फ और सिर्फ पचास सत्तर सत्तर परसेंट गया, आई मीन बीस परसेंट टोटल हुआ है। तो ये थोड़ा सा टाइम ले रहा हमारा, बट कोई बात नहीं।
हमें थोड़ा सा और वेट करना पड़ेगा इसके लिए। इसका प्रोसेस जो है थोड़ा सा स्लो है, आई मीन स्लो तो क्या कहेंगे, एक तरह से फास्ट ही है। जबकि मैंने टू टाइम्स वाला इसको ये दे रखा है, टॉय दे रखा है, तब भी इसका प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा स्लो चल रहा है। आई मीन स्लो भी कह सकते हैं, एक तरह से फास्ट भी कह सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ फ़ायदे भी हैं इसके। और यहाँ पे जैसा कि आपको दिख रहा होगा जो टाइम हमारा जो काफ़ी अच्छे तरीके से रिड्यूस हो रहा है, आई मीन काफ़ी ज़्यादा जल्दी जल्दी रिड्यूस हो रहा है। तो एक तरह से मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप लोग इसे ब्रीड कराना चाहते हैं, ब्रीड कराने के बाद इसे इम्प्रिंट कराने के बाद मेच्योर होने के लिए छोड़ना चाहते हैं, तो मेक श्योर करें कि आप इसकी इन्वेंट्री में बहुत सारा फूड ज़रूर डाल दें, क्योंकि ये सब फूड पे ही ज़िंदा रहते हैं। अगर इनकी इन्वेंट्री में फूड नहीं रहेगा तो ये मर जाएंगे। आप लोगों ने देखा होगा ये कितना ज़्यादा फूड जो है कंज्यूम कर गया है अभी, और फूड उतना ज़्यादा कंज्यूम करने के बाद इसकी जो फूड लेवल है सेवन के के आसपास आके अटकी पड़ी है। आई मीन बहुत ज़्यादा ही फूड ये सब कंज्यूम कर रहे हैं हमारा, एक तरह से मैं बता रहा हूँ तो। और ये अस्सी परसेंट हो चुका है हमारा, और नेक्स्ट ट्वेंटी परसेंट अभी बचा हुआ है। और ये पानी के अंदर थोड़ा सा चला गया, इसलिए शायद हमें दिख नहीं रहा होगा पूरा बड़े होने के लिए। थोड़ा सा मैं इसको फॉलो करता हूँ, आई मीन फॉलो कराता हूँ, थोड़ा सा इधर आगे पीछे होगा तो फिर ये पूरा क्लियर दिखने लगेगा। आई मीन देखिए इसकी स्पीड देखिए कितनी ज़्यादा है। तो अब मैं इसे स्टॉप कर दिया हूँ और अब हम लोग शायद क्लियर देख सकते हैं इसको कि ये मैच्योर कितना फास्ट तरीके से हो रहा है या फिर मैच्योर कैसे हो रहा है। तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा देखिए बड़ा हो चुका है ये ऑलरेडी, क्योंकि ट्वेंटी परसेंट ही रह गए हैं, ट्वेंटी नहीं अब सिर्फ और सिर्फ फिफ्टी परसेंट रह गए हैं। फिफ्टी परसेंट में ही पूरा फुल हो जाएगा ये हमारा मैच्योर होके। और यहाँ पे देखिए हमारा तीस मिनट ऑलरेडी निकल चुका है, अगर रियल टाइम की बात करें तो, तो तीस मिनट से ज़्यादा हमारा निकल चुका है और ये इतना ही अभी तक मैच्योर हुआ है। तो यहाँ पे फूड लेवल भी इसका देखिए कितना ज़्यादा ख़त्म हो गया, आई मीन चार ही मीट बचे हैं और इसका जो फूड लेवल बिल्कुल फुल होने वाला है। तो देखते हैं कि ये पूरा मैच्योर होते होते इतना इसका फूड लेवल कितना ड्रॉप कर देता है। तो अभी तो दो फूड बचा है हमारा और एट के हो चुका है। देखिए अब हम लोग सिर्फ एट के मानेंगे इसको फूड को। तो देखते हैं ये सौ परसेंट मेच्योर होते होते कितना फूड लेवल ड्रॉप कर देता है अपना। तो फिलहाल के लिए नाइन्टी टू परसेंट हो चुका है एक तरह से, हम लोग सोच सकते हैं, समझ सकते हैं तो। और यहाँ फूड ख़त्म हो गया है और ये देखिए अब फूड जो है ड्रॉप होना शुरू हो गया है। मुझे नहीं लगता उतना खास ड्रॉप होगा, बट फिर भी पिछली बार बहुत तेज़ी से इसका फूड ड्रॉप हो रहा था, जिसकी वजह से ये मर गया। बट इस बार मैं उस ऐसी गलती नहीं किया, मैंने काफ़ी सारा फूड जो ऑलरेडी कलेक्ट कर लिया था ताकि ये मरे ना। और यहाँ पे हमारा नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट हो चुका है। और यहाँ पे देखिए अभी भी फूड लेवल काफ़ी स्लो इस बार ड्रॉप हो रहा है, क्योंकि इसका फूड लेवल काफ़ी ज़्यादा है, एट के के आसपास इसका फूड लेवल है हमारा। और ये नाइन्टी सेवन परसेंट हो चुका है और नेक्स्ट तीस सेकेंड के अंदर आई थिंक मुझे लगता है ये सौ परसेंट हो जाएगा मैच्योर हमारा।
और इसकी बात कर लें वेट वगैरह की, तो इसकी जो स्टेमिना वगैरह भी बहुत ज़्यादा अच्छी दिख रही है मुझे तो। ऑलमोस्ट फोर के स्टेमिना है इसकी, मूवमेंट 120 है। सबसे ज़्यादा इन सभी का मेली डैमेज आ रहा है हमारा। और ये देखिए हमारा फुल्ली मैच्योर हो चुका है 404 लेवल का, और साथ साथ इसकी हेल्थ वगैरह भी बहुत अच्छी लग रही है मुझे तो। आई मीन नॉर्मल बोलें तो सबके बराबर है, आई मीन इसके पेरेंट्स के बराबर है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ साथ वीडियो को लाइक कर दीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि ऐसी आने वाली अपडेट जो आप बिल्कुल मिस ना कर दें।